Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम लोग पढ़ रहे हैं Python Programming. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर कि भाई कुछ इनबिल्ट फंक्शंस होते हैं जो कि लिस्ट के साथ में बड़े यूज़फुल है। ये कौन-कौन से फंक्शंस हैं जो लिस्ट के साथ में यूज़फुल है? वैसे ये जो फंक्शन होते हैं इनबिल्ट, ना केवल लिस्ट के साथ में बल्कि अदर जो कॉन्सेप्ट है लाइक स्ट्रिंग हो गया, टपल हो गया, सेट हो गया, उनके साथ भी, भी एप्लीकेबल रहते हैं। हालांकि हमने उनको पहले भी पढ़ा है, लेकिन पहले हमने उनको उन टॉपिक के पर्सपेक्ट में पढ़ा था। आज इन्हीं फंक्शंस को हम लोग लिस्ट के पर्सपेक्ट में पढ़ेंगे कि लिस्ट के साथ में ये किस तरह से बिहेव करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी इस वीडियो की और बात करेंगे कि इनबिल्ट फंक्शंस। तो पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इनबिल्ट फंक्शंस और लिस्ट के फंक्शंस में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो दोस्तों अगर मैं कहता हूँ कि कोई भी फंक्शन लिस्ट का फंक्शन है, ठीक है, function of list, function of list, तो इसको अप्लाई करने के लिए पहले आपको एक लिस्ट चाहिए होती है। लिस्ट आप जैसे कि वन टू थ्री फोर फाइव एक लिस्ट बना ली आपने, फिर उसको अप्लाई करने के लिए, लिस्ट के मेथड को अप्लाई करने के लिए हमें लिस्ट के रेफरेंस के साथ में डॉट लगाना पड़ता है। उसके बाद में इसके मेथड को हम लोग अप्लाई कर पाते हैं, जैसे कि अपेंड, ठीक है। इस तरह से लिस्ट के मेथड को हम लोग यूज़ करते हैं। लेकिन दोस्तों जो हमारे पास में इनबिल्ट फंक्शन होते हैं, इनबिल्ट फंक्शन ऐसे फंक्शन है जो कि लिस्ट के साथ साथ में स्ट्रिंग, टपल इनके साथ में भी वैलिड है। इनको हम लोग इनबिल्ट फंक्शंस कहते हैं और इनको अप्लाई करने के लिए पहले आपको फंक्शन लिखना पड़ता है, फॉर एग्जांपल सम, देन इसके अंदर आपको वो ऑब्जेक्ट पास करना है जिस पर आप ये फंक्शन अप्लाई करना चाहते हैं। तो दोनों के अप्लाई करने के तरीके में लिटिल डिफरेंस रहता है। तो प्रीवियस वीडियो हमने देखा था कि भाई कौन-कौन से फंक्शंस है जो लिस्ट के लिए ही बने हुए हैं, लिस्ट के साथ ही काम करते हैं, तो उनको हमने नाम दिया था कि फंक्शंस या मेथड ऑफ लिस्ट। आज हम लोग बात करेंगे इनबिल्ट फंक्शंस की जो कि लिस्ट के साथ में वर्क कर सकते हैं और अदर आइडेंटिटी के साथ में भी ये वर्क कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे इस वीडियो की और हम लोग पहुंचते हैं हमारे बिल्ट इन फंक्शन पर। तो सबसे पहला जो फंक्शन है वो है सम। अब दोस्तों सम आप नाम देख के आपको पता चल गया सम क्या करेगा। अगर सम के अंदर हम लोग सप्लाई करेंगे लिस्ट की, तो लिस्ट में आने वाले सारे के सारे जो एलिमेंट होंगे उनका वो समेशन दे देगा। जनरली इसको हम लोग न्यूमेरिकल लिस्ट, जैसे कि नंबर वाली जो भी लिस्ट होती है, इंटीजर लिस्ट या फ्लोट लिस्ट, उनके साथ ही सम को अप्लाई करते हैं। और साथ ही ये देखेंगे कि अदर लिस्ट पर ये किस तरह से वर्क करता है। ओके, चलिए इसके लिए हम लोग सीधा प्रोग्राम पर चलते हैं और प्रोग्राम पर हम लोग बात करेंगे। यहाँ पर एक लिस्ट में क्रिएट करना चाहूँगा और वो भी नंबर लिस्ट इंटीजर के साथ में। तो सपोज कीजिए कि मैंने लिस्ट बनाई है इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन। ओके, इस तरह की लिस्ट है। तो आपको सम अप्लाई कैसे करना होता है, आप आ, जैसे कि एस ले लीजिए और यहाँ लिखिएगा सम और सम के अंदर क्या कीजिएगा, एल को पास कर दीजिएगा। तो सम फंक्शन आपको इस पूरी लिस्ट का जो समेशन होगा उसको रिटर्न कर देगा, जो कि एस में कैप्चर हो जाएगा और एस को हम लोग प्रिंट कर देंगे। ओके, तो प्रिंट एस।
तो हमारे पास में 11 प्लस ट्वेल्व प्लस थर्टीन, इसका जो आंसर है थर्टी सिक्स, वो आपका प्रिंट हो जाएगा। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि ये फंक्शन किस तरह से काम करते हैं। ओके, चलिए इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ पर कोई दिक्कत ना हो देखने में। ओके, नाउ तो अब बात करते हैं कि सर अगर हमारी लिस्ट में नंबर जो इंटीजर के अलावा पॉइंट वाले फंक्शंस होते हैं, जैसे पॉइंट वाले हमने एलिमेंट लिए तो ये इनको भी ऐड कर देगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पे भी ऐड करने के लिए। और इनका जो आंसर है वो आप देख ही पा रहे हैं कि किस तरह का आंसर आ रहा है। चलिए अब बात करते हैं कि एक ऐसी लिस्ट जो कि मिक्स्ड मिक्स्ड है, मतलब आपके पास एक इंटीजर है, एक आपके पास में फ्लोटिंग हो गया और एक आपके पास में क्या हो गया, हेलो। अब इनका समेशन क्या होगा, तो इस केस में क्या होता है कि जैसे आप ये करते हैं परफॉर्म, तो आप स्ट्रिंग को नंबर के साथ में ऐड नहीं कर सकते, तो यहाँ पर हमारे पास में एरर आना शुरू हो जाएगा, वो कहेगा अनसपोर्टेबल ऑपरेटर्स। ओके, तो जो प्लस है वो वहाँ पर समेशन नहीं कर पाएगा क्योंकि ये मिक्स लिस्ट हो गई है। उसी तरह से अगर मैं केवल कहता हूँ कि मेरे पास में आ, एक तो है हेलो और एक है हाई, ठीक है, इस तरह की अगर लिस्ट है और अगर आप इस पर प्लस ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो भी आपके पास क्या आ जाएगी, एरर, क्योंकि दोस्तों स्ट्रिंग का समेशन नहीं होता, स्ट्रिंग का कॉन्केटिनेशन हो सकता है लेकिन समेशन नहीं हो सकता। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि जो सम फंक्शंस हैं जो कि इनबिल्ट फंक्शन है उसको केवल न्यूमेरिकल लिस्ट के साथ ही एप्लीकेबल होता है, अदर लिस्ट के साथ में ये एप्लीकेबल नहीं होगा। तो इस केस में आपके पास बार बार एरर आती रहेगी। तो आई होप आपको सम वाला फंक्शन के रिगार्डिंग सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ चुके होंगे। अब बिल्कुल बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट मेथड की, जिसका नाम है मैक्स। अब जाहिर सी बात है कि मैक्स जो होगा हमारी लिस्ट में से मैक्सिमम एलिमेंट को हमें रिटर्न कर देगा। ओके, तो चलते हैं प्रोग्राम की तरफ और बात करते हैं कि भाई मैक्स बाई, और जनरली मैक्स को भी हम लोग न्यूमेरिकल लिस्ट पर ही अप्लाई करते हैं। जैसे मैं मान के चलता हूँ वन हो गया, ट्वेल्व हो गया, वन ट्वेंटी ट्वेल्व हो गया, वन ट्वेंटी टू हो गया, ठीक है, इस तरह से कोई भी आपके पास में लिस्ट गिवन है और आप इस पर मैक्स लगाना चाहते हैं तो मैक्स क्या करेगा, इसमें से आपके पास जो मैक्सिमम एलिमेंट है लिस्ट में से वो आपको रिटर्न कर देगा, जो कि हमारे पास में है वन ट्वेंटी टू। उसी तरह से हमारे पास मिन भी फंक्शन होता है और मिन इस लिस्ट में से जो मिनिमम होगा उसको वो रिटर्न कर देगा, जो कि यहाँ पर है वन। तो आई होप आपको मैक्स और मिन दोनों ही क्लियर होंगे होंगे ये कैसे काम करते हैं। अगेन अगर हम लोग फिर बात करते हैं यहाँ पर मिक्स लिस्ट की, तो यहाँ पर ये इश्यू क्रिएट करना शुरू कर देगा, आपके सामने एरर आ जाएगी। तो आई होप आपको ये मैक्स और मिन भी समझ में आए होंगे। बहुत ही ईजी है दोस्तों, यहाँ पर कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है, आप अपने प्रोग्राम के अकॉर्डिंग इनको यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं ऑल की। तो दोस्तों ऑल क्या रिटर्न करता है, ऑल आपको एक बुलियन वैल्यू रिटर्न करता है, ट्रू रिटर्न करेगा या फॉल्स रिटर्न करेगा। अब आपको ये जानना जरूरी है कि ऑल जो मेथड है वो कब ट्रू करता है।
तो ऑल ये तभी ट्रू करेगा जब सारे एलिमेंट क्या हो, ट्रू हो या एग्जिस्ट करते हो। अगर एक भी एलिमेंट लिस्ट में से फॉल्स हो गया तो हमारे पास में ऑल मेथड जो है वो आपको फॉल्स देगा, अदरवाइज ये आपको ट्रू देगा। क्या कहने का मतलब है, चलते हैं हम लोग प्रोग्राम की तरफ और यहाँ बात करते हैं ऑल की। तो दोस्तों ये सारे जो एलिमेंट है ये सारे के सारे एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो इसको हम लोग मानते हैं ट्रू, और इस केस में आपको ऑल जो है वो ट्रू रिटर्न करेगा। अगर एक भी एलिमेंट आपका फॉल्स हो गया तो उस केस में, सॉरी ये मैंने गलत लिख दिया, एफ को कैपिटल करना पड़ेगा। चलिए, एक भी एलिमेंट फॉल्स है तो आपको ऑल जो है वो फॉल्स रिटर्न कर देगा। अब फॉल्स जो है आपके कभी भी ट्रू फॉल्स वाली लिस्ट में भी हो सकते हैं या फिर न्यूमेरिकल लिस्ट के अंदर भी फॉल्स हो सकते हैं। और अगर मैं स्ट्रिंग की बात करूं तो स्ट्रिंग जैसे कि मैंने ले लिया, एक तो ले लिया हेलो, एक मैंने ले लिया हाई और एक मैंने ले लिया है फ्रेंड। ठीक है, ये तीन मैंने यहाँ पर ले लिए, तो ये तीनों की तीनों क्या मानी जाएगी, ट्रू मानी जाएगी। ओके, अगर मैं किसी भी एक भी स्ट्रिंग को नल कर देता हूँ या फिर इसको एम्प्टी स्ट्रिंग कर देते हैं तो उस केस में आपको ये क्या दे देगा, फॉल्स दे देगा। तो इसका मतलब जो एम्प्टी स्ट्रिंग होती है उसको भी हम लोग फॉल्स कंसिडर करते हैं ज़रूरत पड़ने पर। तो आई होप आपको ये ऑल वाला भी क्लियर हुआ होगा। काफ़ी वैसे बहुत ही रेयर कम काम आता है हमारे पास में ये। अब बात करते हैं एनी। तो एनी क्या करता है, एनी सारे एलिमेंट को चेक करते हैं और अगर एक भी एलिमेंट हमारा ट्रू हुआ तो ये ट्रू रिटर्न कर देगा। और वहीं ऑल के लिए सारे के सारे एलिमेंट ट्रू होना जरूरी है, जबकि एनी के लिए केवल एक एलिमेंट का ट्रू होना जरूरी है। चले हम लोग यहाँ पर प्रोग्राम के थ्रू इसको क्वेश्चन को समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं कि यहाँ अगर हम लोग एनी लगाएं, एनी, तो एनी हमें यहाँ पर ट्रू दे देगा क्योंकि हेलो और हाई दो ट्रू हमें यहाँ पर मिल रहे हैं। ओके, अब हम लोग बात करते हैं कि सर हमारे पास में ये कोई लिस्ट इस तरह से दे रखी है कि एक तो फॉल्स दे दिया, एक हाई दे दिया, एक नल दे दिया। अब दोनों दो नल ले ले तो ये सबके सब फॉल्स है, तो इस केस में आपको क्या मिल जाएगा, फॉल्स मिल जाएगा। अगर इसमें से मैं किसी को भी ट्रू कर देता हूँ, चाहे मैं स्ट्रिंग बनाऊँ, चाहे मैं यहाँ पर कोई नंबर लिखूँ, तो एक भी एलिमेंट अगर ट्रू है तो उस केस में आपको एनी जो है वो ट्रू रिटर्न करेगा। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि किस तरह से वर्क करता है एनी। ओके, चलिए सब कुछ सही चल रहा है अभी तक हमारा। और अब हम लोग बात कर लेते हैं फ्रेंड नेक्स्ट मेथड की, वो है लेन। आई होप आपको लेन के बारे में ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। लेन फंक्शन क्या करता है, लेन फंक्शन हमारे लिस्ट में आने वाले एलिमेंट को काउंट करता है और उसकी लेंथ को आइडेंटिफाई करता है। जैसे कि हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे मैं आपके लिए छोटी सी एक लिस्ट बनाना चाहूँगा, वन टू थ्री फोर। तो जैसे ही अगर इसके साथ हम लोग एल ई एन लेन का यूज़ करते हैं तो लेंथ बता देगा कि इसमें कितने एलिमेंट है, और जितने एलिमेंट होते हैं उतने ही लिस्ट की लेंथ मानी जाती है। तो यहाँ पर आंसर आएगा फोर।
तो इसको रन करके देखते हैं, आंसर हमें फोर मिल रहा है। ओके, अब यहाँ पर हमने एक एलिमेंट और लिखा है, जैसे मान लीजिए फॉल्स लिखा, तो फॉल्स दोस्तों ये एक एलिमेंट है, तो आपको यहाँ पर जो लेंथ है वो फाइव मिलेगी। ओके, तो फॉल्स भी एक एलिमेंट हो सकता है, या नल स्ट्रिंग भी, या फिर एम्प्टी स्ट्रिंग भी आपके पास में एक एलिमेंट हो सकती है। तो जो भी एलिमेंट है ये सिर्फ एलिमेंट को काउंट करता है और ये नहीं देखता कि एलिमेंट क्या है। ओके, वो ट्रू है या फॉल्स, इसको लेंथ को कोई फर्क नहीं पड़ता इस केस में। तो लेंथ बहुत ही यूजफुल फंक्शन हो जाता है कई बार जब इसको हम लोग अप्लाई करते हैं लिस्ट के प्रोग्राम के अंदर, तो लेंथ तो हमें काउंट करनी ही पड़ती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टाइप मेथड की। टाइप मेथड तब काम में लेते हैं जब अगर किसी भी ऑब्जेक्ट का आपको टाइप देखना हो कि वो किस तरह का ऑब्जेक्ट है। ठीक है, जैसे कि मैं कहता हूँ कि ये जो है आप चाहते हैं कि एल का टाइप देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर टाइप लिखें, ये बता देगा कि एल जो है वो किस तरह का ऑब्जेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा लिस्ट। ओके, और अगर आप किसी और ऑब्जेक्ट के बारे में देखना चाहते हैं, आपको नहीं पता ये जो रेफरेंस है ये किस तरह का ऑब्जेक्ट है या किस तरह के ऑब्जेक्ट को ये रेफर कर रहा है, तो उस केस में आप टाइप का मेथड लगाकर चेक कर सकते हैं कि वो जो आपका रेफरेंस है वो किस तरह के ऑब्जेक्ट को रेफर कर रहा है। ठीक है, तो टाइप मेथड भी काफ़ी यूज़फुल रहता है काफ़ी बड़े बड़े प्रोग्रामिंग में स्पेशली। चले अब हम लोग बात कर लेते हैं दो नए फंक्शंस की, एक तो है इन्यूमरेट और दूसरा है एक्यूमुलेट। इन्यूमरेट जो मेथड है दोस्तों ये आपको इन्यूमरेटेड लिस्ट रिटर्न करता है। जनरली हमारे पास में इन्यूमरेशन जो होता है वो आपको एक काउंटर देता है और काउंटर के साथ में उस ऑब्जेक्ट को रेफर करता है। क्या मतलब है इस कॉन्सेप्ट का, चलिए हम प्रोग्राम के थ्रू देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं यहाँ पर जब बात करूँगा इन्यूमरेटर की, तो इन्यूमरेटर क्या करेगा, सबसे पहले तो आपको काउंट दे देगा, काउंटर बना कर दे देगा कि भैया जो काउंटर है वो आपका रहेगा। इनिशियली काउंटर जो रहता है वो रहता है जीरो, तो ये जीरो काउंटर पर है, ये फर्स्ट काउंटर पर है, ये सेकंड काउंटर पर, ये थर्ड काउंटर पर। इस तरह से वो आपको काउंटर एक बना के देगा। ओके, कैसे देगा, तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे इन्यूमरेटर, न्यूमरेटर, ठीक, इन्यूमरेट, और यहाँ लिख देंगे लिस्ट एल। और जैसे इसको हम लोग देखेंगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्ट की जानकारी मिलेगी कि जो इन्यूमरेटर है वो आपका काम करने के बाद में इन्यूमरेटर ऑब्जेक्ट देता है। अगर आप उसको प्रॉपरली देखना चाहते हैं तो वापस इस ऑब्जेक्ट को आप क्या कीजिएगा, लिस्ट में कन्वर्ट कर दीजिएगा, तो ये आपको एलिमेंट के साथ में उसका काउंटर भी आपको दे देगा। तो यहाँ पर जो काउंटर दोस्तों, जैसे कि एलिमेंट हमारा वन है तो उसका काउंटर जीरो है, और सेकंड एलिमेंट का वन है, थर्ड एलिमेंट का टू है और फोर्थ एलिमेंट का थ्री है। तो ये जो चीज़ें होती दोस्तों ये होती है काउंटर। अब आप चाहें तो काउंटर को अपने लेवल पर सेट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ दिया हंड्रेड, तो इसका मतलब है एक तो वन जो है उसको हंड्रेड काउंटर पर मानेगा, तो अब ये खुद ब खुद चेंज कर देगा कि भाई वन जो है वो हंड्रेड पर है, टू जो है वो वन हंड्रेड वन पर है, थ्री जो है वो वन हंड्रेड टू पर है और फोर जो है वो वन हंड्रेड थ्री पर है। इस तरह से आप इन्यूमरेटर का यूज़ करते हुए अपने काउंटर को भी एडजस्ट कर सकते हैं। स्पेशली इसको हम लोग फॉर लूप में काफ़ी यूज़ करते हैं।
ठीक है। और जनरली जब हम लोग दो लिस्ट को मिक्स करते हैं तो इसका भी काफ़ी इंपॉर्टेंस हो जाता है। तो आई होप आपको इन्यूमरेट भी समझ में आया होगा कि क्या करता है, ये हमारे एलिमेंट को पर्टिकुलर काउंटर के साथ में बाइंड कर देता है और उस पर हम लोग चाहें तो लूप वगैरह लगा सकते हैं या फिर उस पर जो भी वर्क चाहे हमारा जो एप्लीकेशन होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्क किया जा सकता है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट मेथड की तरफ, ये है एक्यूमुलेट मेथड। ओके दोस्तों, एक्यूमुलेट फंक्शन जो है ये हमारा इटरेट टूल के अंदर होता है और उसको अप्लाई करना थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंस रहेगा दूसरे मेथड के कंपैरिजन में। और एक्यूमुलेट करता क्या है, इसके लिए मैं आपको थोड़ा सा डायग्राम में समझाऊंगा। यहाँ पर मान के चलता हूँ कि मेरे पास दोस्तों एक लिस्ट है जिसमें वन से लेकर फाइव नंबर है। इसको हम लोग ड्रॉ करते हैं डायग्राम के थ्रू। वन टू थ्री फोर और फाइव, एल इसको रेफर कर रहा है। ओके चलिए, अब एक्यूमुलेट का मतलब है अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पर थ्री पर खड़ा हूँ तो इससे पहले वाले पर अगर हम लोग चाहें तो एक्यूमुलेट कर सकते हैं कि जब मैं थ्री पर पहुँचूंगा तो इससे पहले वाले पर मुझे क्या काम करना है, चाहे तो उनमें से मैक्सिमम निकालूं, चाहे तो उनको ऐड करूं, चाहे तो उनको सब्ट्रैक्ट करें, मल्टीप्लाई करें, चाहे तो मिनिमम निकालें, जो आप चाहें वो एक्यूमुलेट कर सकते हैं। कैसे? मान लीजिए मैं एडिशन करना चाहता हूँ, एक्यूमुलेशन, एक्यूमुलेट एडिशन करना चाहता हूँ, एक्यूमुलेट, जैसे कि जब पहले एलिमेंट पर होगा तो आपको आंसर वन मिलेगा, जब आप सेकंड एलिमेंट पर आएंगे तो आपको answer one plus two three मिलेगा उस केस में, और जब आप थ्री पर पहुंचेंगे तो आपको वन से लेकर थ्री तक सबका एडिशन मिल जाएगा तो आपको सिक्स मिल जाएगा यहाँ पर, और जब आप फोर पर पहुंचेंगे तो आपको यहाँ पर टेन मिल जाएगा, और जब आप लोग फाइव पर पहुंचेंगे तो आपको फिफ्टीन मिल जाएगा। तो इस तरह का एक्यूमुलेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शंस या एक्यूमुलेटेड मिनिमम मैक्सिमम आपको जो चाहिए, जो प्रोग्राम के अंदर रिक्वायरमेंट है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अप्लाई कैसे करते हैं, इसको अप्लाई करने के लिए आपको इटरेट टूल का यूज़ करना पड़ता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इस मेथड के लिए आपको पहले तो इटरेट टूल का यूज़ करना पड़ता है। इसको मैं बंद कर देता हूँ, काफ़ी टाइम से चल रहा है बेचारा। चलते हैं यहाँ पर सबसे पहले तो इंपोर्ट करना पड़ेगा हमें दो item, import iterate tool. Okay, एक तो हमें ये लेना पड़ेगा, एक हमें लेना पड़ेगा ऑपरेटर, इंपोर्ट ऑपरेटर। ओके, दो हमें यहाँ पर लाइब्रेरी की ज़रूरत पड़ेगी अपने काम करने के लिए। नाउ अब हम लोग एक लिस्ट बनाते हैं जिसमें हमने one two three four five, okay, ये पांच एलिमेंट दिए। नाउ अब हमें इस पर इटरेट टूल लगाना है। तो इटरेट टूल कैसे लगाते हैं हम लोग, तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे iterate tool dot, iterate tool dot हमारा जो एक्यूमुलेट फंक्शन है वो लिखेंगे एक्यूमुलेट। ओके, देन हम लोग यहाँ पर पास करेंगे हमारी लिस्ट को, देन हम लोग यहाँ पर पास कर सकते हैं मिन या मैक्स, जैसे कि मैंने यहाँ पे मैक्स पास किया है। ओके, तो ये आपको पूरा का पूरा का एक्यूमुलेटर आंसर दे देगा। ओके, चलिए इसको मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, सपोज करो आर में कैप्चर कर लेते हैं और फिर लूप लगा के इसको हम लोग प्रिंट कर लेते हैं। ठीक है, तो for I in R, okay, और नाउ प्रिंट आई।
तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर काम कर सकते हैं अपना। ओके, तो यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है कि हमने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी है, तो स्पेलिंग को फटाक से करेक्ट कर लेते हैं। एक्चुअली में इटरेट टूल्स होते हैं, एस लगता है यहाँ पर, तो एस लगा लेंगे, कहीं इशू नहीं आएगा। चलिए अब इसको हम लोग रन करते हैं और रन करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा वैल्यू अलग देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। जैसे मैंने इलेवन दी, फिर टू दी, फिर फोर्टीन दे दी, फिर आपको थ्री दे दी, फिर आपको सिक्सटीन दे दी। ओके, तो अब हम इसको रन करके देखते हैं तो ये हमें मैक्सिमम देता हुआ जाएगा। तो ये मैक्सिमम कैसे मिला हमें, तो इसके लिए मैं आपको बताऊंगा कि भाई हमने जो जो वैल्यू दी है उसके अकॉर्डिंग हम लोग काम करेंगे यहाँ पर। ओके, जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर वैल्यू दी है eleven two thirteen four fifteen. Okay, और हमें मैक्स निकालना है। क्या निकालना है? मैक्स। तो दोस्तों सबसे पहले एक्यूमुलेट मैक्सिमम कैसे निकलता है, इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि सबसे पहले यहाँ पर आएंगे तो हमें सबसे मैक्सिमम क्या एक ही नंबर है तो हमें इलेवन मिलेगा। फिर हम लोग यहाँ आएंगे तो इन दोनों में से मैक्सिमम कौन है, तो आप कहेंगे सर अभी भी इलेवन ही है। फिर जब यहाँ आएंगे तो इन तीनों में से मैक्सिमम कौन है, तो आप कहेंगे सर थर्टीन है, तो आपको थर्टीन मिलेगा। फिर जब आप फोर पर पहुँचेंगे तो इन चारों में से मैक्सिमम कौन है, तो आप कहेंगे सर थर्टीन है, तो आपको थर्टीन ही मिलेगा। फिर जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो इन पांचों में से सबसे मैक्सिमम कौन है ये चेक करेगा और आंसर आएगा फिफ्टीन। तो इस तरह से आपको अपना पूरा का पूरा एक्यूमुलेटेड आंसर मिल जाता है। ओके, तो यही हमने यहाँ पर किया है दोस्तों। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि किस तरह से होता है। अब चाहे तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर एडिशन भी कर सकते हैं। जैसे इसके लिए हमने लिखना पड़ेगा ऑपरेटर, ऑपरेटर डॉट ऐड। तो ये क्या करेगा, एक्यूमुलेटेड एडिशन दे देगा आपको। तो सबसे पहले इलेवन का एडिशन इलेवन आएगा, इलेवन प्लस टू थर्टीन आ जाएगा, thirteen plus fourteen twenty seven आ जाएगा, twenty seven plus three thirteen आ जाएगा और फिर थर्टी प्लस सिक्सटीन आपके फोर्टी सिक्स। इस तरह से आपको एक्यूमुलेटेड आंसर मिल जाता है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि एक्यूमुलेट फंक्शन किस तरह से काम करता है और आप इसके लिए इटरेटर टूल नाम की लाइब्रेरी को इंपोर्ट करना ज़रूरी है। ये इंपोर्ट कैसे होते हैं ये हम आने वाले टॉपिक के अंदर ये पूरा का पूरा बेसिक रूप से करेंगे। ओके, तो यहाँ तक हमने सारे के सारे कर चुके हैं दोस्तों। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि यहाँ पर किस तरह से हमने यहाँ पर सारे मेथड को एक्सप्लेन किया है और उनका क्या यूज़ है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा और आप इनको अपनी प्रॉब्लम के अंदर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग डिक्शनरी को लेकर बात करेंगे। लिस्ट यहाँ तक इनफ होगी। आप चाहें तो आप लिस्ट के जो भी क्वेश्चन है आप इनको सॉल्व कर सकते हैं और कोई डाउट हो तो आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं, हम आपकी हेल्प जरूर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू.